तो हाय दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नए video पे। तो आपको अभी के टाइम पे पच्चीस हजार रुपए में एक अच्छा सा smartphone चाहिए और आप कंफ्यूज तो हो ही रहे होंगे कि कौन सा smartphone हमें लेना चाहिए। बट देखिए, आपको कंफ्यूजन में पड़ने की कोई भी जरूरत नहीं है। ये video को आप पूरा देखिए, आपका सारा कंफ्यूजन डाउट क्लियर हो जाएगा। Because इस video में मैंने आपको टॉप फाइव बेस्ट smartphone को बताया है जिसे आप खरीद सकते हैं अभी के टाइम पे पच्चीस हजार के अंडर या फिर पच्चीस हजार के आसपास में। हमारे लिस्ट के फोन में परफॉर्मेंस वगैरह एकदम तगड़ा लेवल का मिलेगा, अच्छा कैमरा मिलेगा, ओएस का भी सपोर्ट होगा। एक फोन में तो कर्व्ड डिस्प्ले भी है, आई मीन अच्छा डिस्प्ले मिलेगा, फास्ट चार्जर का सपोर्ट मिलेगा एंड बड़ा रैम स्टोरेज भी होगा। ओवरऑल इस बजट के हिसाब से सभी फीचर्स एकदम तगड़ा लेवल का दिया गया है इन सभी फोन्स में। तो अगर आप इन सभी फोन्स के बारे में सही ढंग से जानना चाहते हैं तो video में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए देख लेते हैं आज का video को। अगर आपको अभी के टाइम पे पच्चीस हजार के आसपास में एक अच्छा तगड़ा लेवल का smartphone चाहिए तब आप ले सकते हैं Realme GT2 को। दोस्तों ये फोन काफी महंगा में लॉन्च हुआ था, बट फिलहाल के टाइम पे आपको पच्चीस हजार के अंडर में ही देखने को मिलेगा और इसके जैसा फोन पच्चीस हजार के अंडर में कोई भी फोन नहीं है। तो फिर चलिए बताते हैं क्या स्पेसिफिकेशन है इस फोन में। तो पहले स्टार्ट करते हैं इस फोन का परफॉर्मेंस से ही। तो इसमें क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट वाला चिपसेट मिलेगा, जो कि यह एक फाइव जी प्रोसेसर है एंड फाइव नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पर बना हुआ है और लगभग आठ लाख के आसपास अंतुतु स्कोर भी है। प्रोसेसर जो है ना काफी हैवी लेवल का मिलेगा इस फोन का। ये प्रोसेसर महंगे महंगे फोन में देखने को मिलता है, बट यहाँ पे मिल रहा है तो काफी अच्छी बात है ये। इनमें L P D D R five का रैम भी देखने को मिलेगा। खैर बैटरी की बात करेंगे तो इसमें पांच हजार एम एच का बैटरी मिलेगा, जो कि सपोर्ट करता है सिक्सटी फाइव वाट का चार्जर को, और बताया जाता है कि तैंतीस मिनट में आपके फोन को हंड्रेड परसेंट चार्ज करके दे देगा। तो काफी अच्छी चीज है ये। इसके अलावा डिस्प्ले की बात करेंगे तो इसमें सिक्स पॉइंट सिक्स इंच का full H D plus AMOLED display देखने को मिलेगा। इसमें वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट एंड थ्री सिक्सटी हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है। तेरह सौ नीट्स का ब्राइटनेस एंड इसमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलेगा। डिस्प्ले जो है ना काफी तगड़ा लेवल का है, जिससे आपको कंटेंट वॉचिंग या फिर गेमिंग वगैरह में काफी मजा आएगा। इसके अलावा कैमरा की बात करेंगे तो इस फोन के पीछे के साइड तीन कैमरा मिलेगा। मेन कैमरा पचास मेगापिक्सल का है, second camera ultra wide camera है जो कि आठ मेगापिक्सल का है, थर्ड कैमरा दो मेगापिक्सल का है और सेल्फी कैमरा जो है ना वो सोलह मेगापिक्सल का है। मेन कैमरा में Sony M X seven six six वाला सेंसर लगा हुआ है, वन पॉइंट एट का अपर्चर है एंड में ओ एस का भी सपोर्ट मिलेगा और सेल्फी कैमरा में Sony M X four seventy one वाला सेंसर लगा हुआ है। पीछे का कैमरा से फोर के तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफ एस पर एंड सिक्सटी एफ एस पर। कैमरा इस बजट के हिसाब से काफी तगड़ा लेवल का मिलेगा। आई मीन कैमरा जो है ना इस फोन का बढ़िया है। अब बात कर लेते हैं इस फोन का रैम स्टोरेज का। तो इसमें आठ जीबी का रैम एंड एक सौ अट्ठाईस जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा। ये फोन एक सौ निन्यानवे ग्राम वेट के साथ आता है एंड एट पॉइंट सिक्स एम एम का थिकनेस है। इसमें थ्री पॉइंट फाइव एम एम वाला जैक नहीं मिलेगा, नहीं एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन मिलेगा। स्टूडियो स्पीकर्स मिल जाएगा, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। ये फोन Realme UI 3.0 के साथ आता है जो कि एंड्रॉइड 12 पर बेस है। तो चलिए आइए फिर बात कर लेते हैं आखिरी में इस फोन का प्राइस का। तो, तो ये फोन अभी के टाइम पे बिना किसी बैंक ऑफर के तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपया में मिल जाएगा, यानी कि चौबीस हजार रुपया इस फोन का प्राइस है। अगर आपको पच्चीस हजार रुपया में एक अच्छा सा smartphone चाहिए तब आप इस फोन को भी ले सकते हैं। तो फिर चलिए video में आप थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपनी लिस्ट का अगला फोन का।
अगर आपको अभी के टाइम पे पच्चीस हज़ार के आसपास में एक अच्छा पावरफुल गेमिंग smartphone चाहिए तब आप ले सकते हैं iQOO Neo six five G को। फ्लिपकार्ट पर तो इस फोन का प्राइस कुछ ज्यादा ही बताएगा, बट अगर आप इसी फोन को अमेज़न पर देखेंगे तो पच्चीस हजार रुपया में ये फोन आपको मिल जाएगा। और ये फोन काफी तगड़ा फीचर के साथ आता है। तो क्या स्पेसिफिकेशन होने वाला है इस फोन में, चलिए जानते हैं एकदम डिटेल से। तो स्टार्ट करेंगे इस फोन का बिल्ड क्वालिटी से ही। तो प्लास्टिक बॉडी के साथ ये फोन आता है, प्लास्टिक का बैक, प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है। एक सौ नब्बे ग्राम वेट के साथ आता है एंड एट पॉइंट फाइव mm का थिकनेस है। डिजाइन वगैरह को आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा एंड वेट और थिकनेस तो एवरेज टाइप का है ही। इनमें 3.5 mm वाला जैक नहीं मिलेगा, स्टूडियो स्पीकर्स दिया गया है, हाइब्रिड स्लॉट मिल जाएगा, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। ये फोन फनटच 12 के साथ आता है जो कि एंड्रॉइड 12 पर बेस है। तो चलिए आइए फिर बात करते हैं इस फोन का कुछ मेन मेन फीचर्स का। कैमरा की बात करेंगे तो इस फोन के पीछे के साइड तीन कैमरा मिलेगा। मेन कैमरा 64 मेगापिक्सल का है, second camera ultra wide camera है जो कि 8 मेगापिक्सल का है, थर्ड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है और सेल्फी कैमरा जो है ना वो 16 मेगापिक्सल का है। मेन कैमरा में OIS का सपोर्ट मिलेगा एंड 1.9 का अपर्चर भी है। और सबसे अच्छी बात यह है कि 4K तक की वीडियो भी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 एफपीएस पर और रियर एंड फ्रंट कैमरा से भी 1080p पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 एफपीएस पर। इस बजट के हिसाब से कैमरा भी जो है ना इस फोन का सही मिलेगा। अब बात करते हैं इस फोन का डिस्प्ले का, तो इसमें एमोलेड डिस्प्ले मिलेगा जो कि 6.62 इंच का फुल एचडी प्लस है। इनमें 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट एंड 3 हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है। 1300 निट्स का ब्राइटनेस है, इसमें HDR10 plus का सपोर्ट भी मिलेगा। डिस्प्ले बढ़िया है, ब्राइटनेस स्मूथनेस वगैरह भी एकदम तगड़ा लेवल का इस फोन का। इसके अलावा बात करते हैं इस फोन का परफॉर्मेंस का, तो इसमें क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 870 वाला चिपसेट मिलेगा। यह एक 5G processor है एंड 7 नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पर बना हुआ है। और आपको बता दें कि छह लाख पच्चीस हजार प्लस इस फोन का अंतुतु स्कोर भी है। प्रोसेसर जो है ना काफी हैवी लेवल का मिल जाएगा जिससे आप अच्छा खासा गेमिंग इस फोन में कर सकते हैं। इस बजट का ये फोन एक अच्छा गेमिंग smartphone है। अगर आपको गेमिंग के लिए कोई फोन चाहिए तो इसके लिए भी ये फोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। खैर बैटरी की बात करेंगे तो इसमें सैंतालीस सौ एमएच का बैटरी मिलेगा जो कि सपोर्ट करता है टी वाट का चार्जर को। और बताया जाता है कि आधा घंटा में ये चार्जर आपके फोन को फुल चार्ज करके दे देगा और सिर्फ बारह मिनट में जीरो से फिफ्टी परसेंट चार्ज करके दे देगा। तो ये चीज बढ़िया है। अब बात करते हैं इस फोन का रैम स्टोरेज का, तो, तो इसमें आठ जीबी का रैम एंड एक सौ अट्ठाईस जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा। ये जो है ना इस फोन का बेस वेरिएंट है। इसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे अमेज़न पर चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपया है, यानी कि पच्चीस हजार रुपया है। तो अगर आपको पच्चीस हजार रुपये में एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी smartphone चाहिए जिसमें सभी फीचर्स एकदम तगड़ा लेवल का हो, तब आप इस फोन की भी तरफ देख सकते हैं। अदरवाइज चलिए video में आप थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे अपने लिस्ट का अगला फोन का। अगर आपको पच्चीस हजार के अंडर में कोई लेटेस्ट smartphone चाहिए तब आप ले सकते हैं Realme 11 Pro 5G को। खास करके ये फोन दिखने में जो है ना काफी खूबसूरत लगता है। हाल ही फिलहाल में लॉन्च हुआ है एंड इस बजट के हिसाब से फीचर्स भी बढ़िया है इस फोन में। क्या स्पेसिफिकेशन के साथ ये फोन आता है चलिए जानते हैं एकदम डिटेल से। इस फोन का बैक साइड जो है ना वो लेदर का बना हुआ एंड प्लास्टिक का ही फ्रेम है। दिखने में तो ये फोन काफी खूबसूरत लगता है। पर्सनली इस फोन का डिजाइन मुझे भी काफी पसंद आया। एट पॉइंट टू एम एम का थिकनेस एंड एक सौ इक्यानवे ग्राम इस फोन का वेट है। वेट और थिकनेस ठीक ही है। और हाँ, इसमें थ्री पॉइंट फाइव एम एम वाला जैक नहीं मिलेगा, नहीं एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन मिलेगा। इनमें सिक्योरिटी के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का सेंसर मिल जाएगा। यूजर इंटरफेस की बात करेंगे तो ये फोन कलर ओएस भी 13 के साथ आता है जो कि एंड्रॉइड 13 पर बेस है। इनमें L P D D R four X का RAM and U F S three point one का स्टोरेज टाइप भी देखने को मिलेगा। डिस्प्ले की बात करेंगे तो इसमें 6.7 इंच का full H D plus ओलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगा। इसमें 120 हर्ट्ज का screen refresh rate and 360 hertz का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है। साढ़े नौ सौ निट्स का ब्राइटनेस एंड इसमें H D R ten plus का सपोर्ट भी मिलेगा। तो डिस्प्ले जो है ना कंटेंट वॉचिंग या फिर गेमिंग वगैरह के लिए काफी तगड़ा डिस्प्ले है। सबसे अच्छी बात यह है कि ये डिस्प्ले जो है ना वो कर्व्ड डिस्प्ले है। कैमरा की बात करेंगे तो इस फोन के पीछे के साइड ज्यादा कैमरा नहीं मिलेगा, दो ही कैमरा है। मेन कैमरा 100 मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है जो कि मोनो कैमरा है, और सेल्फी कैमरा वो 16 मेगापिक्सल का है। मेन कैमरा का 1.7 का अपर्चर है एंड उन्हीं में ओआईएस का भी सपोर्ट मिलेगा। पीछे का कैमरा से 4K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 एफपीएस पर, और पीछे का ही कैमरा से 1080p पर भी वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 एफपीएस पर एंड 60 एफपीएस पर। एंड फ्रंट कैमरा से मैक्सिमम 1080p पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं केवल 30 एफपीएस पर। इस फोन के कैमरा में जो है ना वो अल्ट्रा वाइड कैमरा नहीं है, इस चीज को आप ध्यान में रखिएगा। बट इस बजट के हिसाब से कैमरा जो है ना इस फोन का सही मिलेगा। अब बात करते हैं इस फोन का परफॉर्मेंस का, तो, तो इसमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050 वाला चिपसेट मिलेगा। यह प्रोसेसर जो है ना 6 नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पर बना हुआ है और लगभग साढ़े पांच लाख के आसपास अंतुतु स्कोर भी है। प्रोसेसर जो है ना पावरफुल है एंड इसमें L P D D R four X का RAM and U F S three point one का स्टोरेज टाइप भी देखने को मिलेगा। इसके अलावा बैटरी की बात करेंगे तो इसमें पांच हजार एमएच का बैटरी मिलेगा जो कि सपोर्ट करता है 67 वाट का चार्जर को, और बताया जाता है कि 18 मिनट में आपके फोन को 50% चार्ज करके दे देगा, तो अच्छी बात है ये। अब बात करते हैं इस फोन का रैम स्टोरेज का, तो, तो इसमें जो है ना आठ जीबी का रैम एंड एक सौ अट्ठाईस जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा। ये जो है ना इस फोन का बेस वेरिएंट है, इसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे चौबीस हजार रुपया है और आठ दो सौ छप्पन वाले वेरिएंट को लेने के लिए फिलहाल के टाइम पे आपको पच्चीस हजार रुपया देना पड़ेगा। एंड इस फोन का और एक वेरिएंट आता है बारह दो सौ छप्पन, जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे सत्ताईस हजार रुपया है, सॉरी अट्ठाईस हजार रुपया है। तो आप इस चीज को ध्यान में रखिएगा कि अगर आपका बजट पच्चीस हजार के अंडर में है तभी आप इस फोन को लीजिएगा। अट्ठाईस हजार रुपया में इस फोन को आप बिल्कुल भी मत लीजिएगा, क्योंकि अट्ठाईस हजार रुपया में इसी के जगह पे आपको मिल जाएगा Realme 11 Pro Plus 5G। इसलिए अट्ठाईस हजार रुपया में Realme 11 Pro 5G को लेने का कोई भी मतलब नहीं बनता है, तो आप इस चीज को ध्यान में रखिएगा। चलिए अब वीडियो में अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिस्ट का अगला फोन का। अपने लिस्ट में अब आता है मोटो की तरफ से मोटोरोला एज 30। अगर आपको क्लीन यूआई के साथ आने वाला एक अच्छा सा smartphone चाहिए इस बजट में, तब आप इस फोन को भी ले सकते हैं। एंड इस बजट के हिसाब से इनमें सभी फीचर्स काफी तगड़ा लेवल का भी मिलेगा। तो चलिए एक एक करके डिटेल्स में एक्सप्लेन कर लेते हैं इस फोन का फीचर्स को। वैसे ये फोन प्लास्टिक बॉडी के ही साथ आता है, प्लास्टिक का बैक, प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है। डिजाइन वाइज ये फोन खूबसूरत लगता है देखने में। 6.7 एम एम का थिकनेस है जो कि काफी पतला सा फोन है एंड 155 ग्राम इस फोन का वेट है। ये फोन जो है काफी पतला एंड स्लिम फोन है और लाइट वेट फोन भी है। अगर आपको एकदम पतला एंड लाइट वेट फोन चाहिए तो इसके लिए भी ये फोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। इनमें 3.5 एम एम वाला जैक नहीं मिलेगा, ना ही एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड लगाने को कोई ऑप्शन मिलेगा। बट हाँ, इसमें स्टूडियो स्पीकर्स मिल जाएगा, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। ये फोन मोटो का है तो ऑब्वियसली ये फोन स्टॉक एंड्रॉइड के ही साथ आएगा। ये फोन प्योर स्टॉक एंड्रॉइड के साथ आता है, जिसके कारण इस फोन में एक भी ब्लोटवेयर ऐप्स एड्स वगैरह नहीं दिखेगा, जो कि रन करता है एंड्रॉइड 12 पर। कुछ मैन मैन फीचर्स की बात कर लेते हैं अब। तो इनमें Qualcomm Snapdragon seven seven eight G plus वाला चिपसेट मिलेगा। यह फाइव जी प्रोसेसर है एंड यह प्रोसेसर 6 नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पर बना हुआ है। और आपको बता दें कि साढ़े पांच लाख के आसपास अंतुतु स्कोर भी है। प्रोसेसर जो है ना इस बजट के हिसाब से काफी हैवी लेवल का है। अगर आप इस फोन में गेमिंग भी करना चाहेंगे तो वो भी कर पाएंगे, गेमिंग करने में कोई भी दिक्कत नहीं होगा। बैटरी की बात करते हैं तो इसमें चार हजार बीस एम एच का बैटरी मिलेगा जो कि सपोर्ट करता है थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जर को। इस बजट के हिसाब से इस चार्जर को ज्यादा बढ़िया भी नहीं कह सकते और ज्यादा खराब भी नहीं कह सकते हैं। फुल चार्ज होने में लगभग एक घंटा ले लेगा। डिस्प्ले की बात करेंगे तो इसमें 6.55 इंच का full H D plus P OLED display देखने को मिलेगा। इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें एक हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, एक हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है। स्मूथनेस एकदम तगड़ा लेवल का मिलेगा एंड पांच सौ निट्स का ब्राइटनेस भी है। ब्राइटनेस ठीक ठाक है, इससे काम चल सकता है। बाकी बात कैमरा की बात करेंगे तो इस फोन के पीछे के साइड तीन कैमरा मिलेगा। मेन कैमरा पचास मेगापिक्सल का है, second camera ultra wide camera है जो कि पचास मेगापिक्सल का ही है, थर्ड कैमरा दो मेगापिक्सल का है और सेल्फी कैमरा वो बत्तीस मेगापिक्सल का है। मेन कैमरा का 1.8 का अपर्चर है और आप रियर एंड फ्रंट कैमरा से मैक्सिमम 4K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर और टेन एटी पर भी वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर एंड सिक्सटी एफपीएस पर। इनमें ओआईएस तो नहीं बट ईआईएस का सपोर्ट मिलेगा। इस बजट के हिसाब से कैमरा भी ठीक है। अब बात करते हैं इस फोन का रैम स्टोरेज का, तो इसमें आठ जीबी का रैम एंड एक सौ अट्ठाईस जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा। ये इस फोन का टॉप वेरिएंट है। इसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे पच्चीस हजार रुपया है। इस फोन का बेस वेरिएंट भी आता है छह एक सौ अट्ठाईस, जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे चौबीस हजार रुपया है। तो अगर आपको चौबीस पच्चीस हजार रुपये में एक अच्छा सा smartphone चाहिए जो क्लीन यूआई के साथ आता हो, तब आप इस फोन को भी ले सकते हैं। तो फिर चलिए video में आप थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिस्ट का अगला फोन का। अगर आपको अभी के टाइम पे पच्चीस हजार के आसपास में एक अच्छा सा smartphone चाहिए तब आप ले सकते हैं Redmi Note 12 Pro 5G को। ये फोन जो है ना इस बजट के हिसाब से एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी smartphone है। इस बजट के हिसाब से इनमें सभी फीचर्स एकदम तगड़ा लेवल का मिलेगा। तो क्या स्पेसिफिकेशन है चलिए जानते हैं। ये फोन एक सौ सतासी ग्राम वेट के साथ आता है एंड 7.9 mm का थिकनेस भी है। इस फोन को लाइट वेट एंड पतला फोन कह सकते हैं। बाकी बात इसमें 3.5 mm वाला हेडफोन जैक मिलेगा, स्टूडियो स्पीकर्स भी दिया गया है, लेकिन हाँ एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड लगाने का कोई भी ऑप्शन इसमें नहीं मिलेगा। फेस अनलॉक का सपोर्ट मिल जाएगा, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। इनमें IP53 का रेटिंग देखने को मिलेगा एंड यह फोन MIUI 13 के साथ आता है जो कि एंड्रॉइड 12 पर बेस है। बात करेंगे कैमरा का, तो इस फोन के बैक साइड तीन कैमरा मिलेगा। मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा 8 मेगापिक्सल का है जो कि अल्ट्रा वाइड कैमरा है, थर्ड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है और सेल्फी कैमरा वो 16 मेगापिक्सल का है। मेन कैमरा में Sony M X seven six six वाला सेंसर लगा हुआ है, 1.8 का अपर्चर है एंड उन्हीं में OIS का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा। पीछे का कैमरा से 4K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर एंड टेन एटी पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं सिक्सटी एफपीएस पर और फ्रंट कैमरा से भी मैक्सिमम टेन एटी पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं सिक्सटी एफपीएस पर। इस बजट के हिसाब से कैमरा जो है ना काफी लाजवाब का मिल जाएगा एंड OIS वगैरह मिल रहा है तो काफी अच्छी बात है ये। कैमरा के अलावा बात करेंगे डिस्प्ले का, तो इसमें ओलेड डिस्प्ले मिलेगा जो कि 6.6 इंच का फुल एचडी प्लस है। इसमें 120 हर्ट्ज का ये रिफ्रेश रेट एंड 240 हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है। 900 निट्स का ब्राइटनेस एंड इसके ऊपर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलेगा। डिस्प्ले बढ़िया है। अब बात करते हैं इस फोन का परफॉर्मेंस का, तो इसमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 1080 वाला चिपसेट मिलेगा। यह प्रोसेसर 6 नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पर बना हुआ है। हालांकि प्रोसेसर पावरफुल मिलेगा जिससे आप अच्छा खासा गेमिंग इस फोन में कर सकते हैं। अगर आप इस फोन को सिर्फ गेमिंग के लिए लेना चाहते हैं तब आप इस फोन को नहीं लीजिएगा। अगर आपको सभी फीचर्स एकदम बैलेंस टाइप का चाहिए तब आप ले सकते हैं। खैर बैटरी की बात करेंगे तो इसमें पांच हजार एमएच का बैटरी मिलेगा जो कि सपोर्ट करता है सिक्सटी सेवन वाट का चार्जर को। दोस्तों ये एक बढ़िया चार्जर है, आपके फोन को काफी तेजी से चार्ज करके देगा एंड पाँच हज़ार एमएच का बैटरी है तो बैकअप तो देगा ही। खैर रैम स्टोरेज की बात करेंगे तो इसमें सिक्स जीबी का RAM and one twenty eight GB का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा। ये जो है ना इस फोन का बेस वेरिएंट है, इसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे चौबीस हजार रुपया है। इस फोन का आठ एक सौ अट्ठाईस वाला वेरिएंट भी आता है जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे छब्बीस हजार रुपया है। वैसे इस फोन का टॉप वेरिएंट भी आता है आठ दो सौ छप्पन जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे सत्ताईस हजार रुपया है। तो मेरे ख्याल से इस फोन का बेस वेरिएंट ही आपके लिए एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी smartphone हो सकता है, because छब्बीस हजार सत्ताईस हजार रुपया में इससे भी अच्छा अच्छा फोन देखने को मिल जाएगा। ठीक है, अगर आप इस फोन को लेना चाहते हैं तो इस फोन का बेस वेरिएंट को ही लीजिएगा। तो मैंने इस video में आपको टॉप फाइव बेस्ट smartphone को बता दिया है जिसे आप खरीद सकते हैं अभी के टाइम पे पच्चीस हजार के अंडर या फिर पच्चीस हजार के आसपास में। तो अब आप अपने बजट एंड रिक्वायरमेंट के हिसाब से इनमें से किसी को भी ले सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और ऐसा ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं जो कि बिल्कुल फ्री है। तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ।